जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel Studywithmulendra पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, आपकी जो कल थी वो कल वीडियो नहीं आ पाई है, उसके लिए क्षमा चाहूँगा। और फ्रेंड्स, जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक हमारी वो वीडियो नहीं देखी है, जिनमें मैंने आपको हॉस्टल की ए, आपकी फैसिलिटी के बारे में बताया था कि किस हॉस्टल में किस चीज़ की फैसिलिटी है, तो वो जा कर के देख सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, आपको बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इस वीडियो में, क्योंकि ये इसके बाद आपको एडमिशन नहीं मिलने वाला है। तो इस वीडियो को पूरा देखें और वीडियो पसंद आए लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें, ताकि सभी स्टूडेंट का इस वीडियो को फ़ायदा मिल सके और जिन भी छात्राओं को अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है वो एडमिशन ले सकें। तो friends, mop up round second के जो रजिस्टर्ड कैंडिडेट थे, जिनको सीटें अलाउटेड कर दी गई थी मेरिट के अनुसार, उनकी जो डेट है वो एक्सटेंडेड कर दी गई है, यानी कि वो तेरह सात दो हज़ार उन्नीस तक एडमिशन ले सकते हैं, यानी कि कल का दिन उनको और दिया गया है, नियरेस्ट एन एस टी आई में जाकर के वो एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद क्या होगा, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी है कि जिन स्टूडेंट का अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है और वो स्टूडेंट क्या करें। तो फ्रेंड्स, आपका जो आगे क्या होने वाला है, स्पॉट Counselling होने वाली है आपकी। कौन सी Counselling होनी है? स्पॉट Counselling होने वाली है, जो कि आपकी चौदह तारीख से स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड, स्पॉट Counselling में क्या होता है, आपका डायरेक्ट एडमिशन होता है कि जिस भी कॉलेज में सीट खाली है आप वहां पर जा डायरेक्ट जा कर के एडमिशन ले सकते हैं। और आपको इसका जो लिंक है वो इसकी वेबसाइट पर ओपन कर दिया जाएगा। आप वहां पर रजिस्ट्रेशन करा करने के बाद, शायद रजिस्ट्रेशन भी अभी इसका इन्होंने अपडेट जारी नहीं किया है, लेकिन कल के बाद अपडेट जारी कर देंगे कि आपको रजिस्ट्रेशन कराने के बाद कॉलेज जाना है या वहीं पर जाकर के रजिस्ट्रेशन कराना है। तो फ्रेंड्स, इसकी भी जानकारी भी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये बताना बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस कॉलेज में कितनी सीटें अभी भी अवेलेबल हैं, यानी कि खाली हैं करंट में। तो इस इस वीडियो के बारे में हम आपको बताने वाले हैं आपकी ब्रांचेस के अनुसार। तो वीडियो के साथ बने रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि जिन भी स्टूडेंट का अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का लॉगिन करने पर आपका एप्लीकेशन रिजेक्टेड बता रहा था तब भी, तो उसमें टेक्निकल इशू के साइड में टेक्निकल इशू आ गया था, उसकी वजह से आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया। और जिनका नहीं हो पाया वो अब जाकर के डायरेक्ट स्पॉट Counselling में एडमिशन करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे, कॉस्मेटोलॉजी की बात करते हैं यहाँ पर आप सभी, तो इसमें करंट वैकेंसीज कहाँ पर कहाँ पर ओपन है, तो ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपके पहली Counselling में एडमिट हुए थे, यहाँ पर सेकंड Counselling में जो बंदों ने एडमिशन लिया है और मॉपअप फर्स्ट में और सेकंड में कितने एडमिट हुए हैं स्टूडेंट, ये सारे डिटेल दी गई है, तो आप देख सकते हैं। और करंट वैकेंसीज की बात करने वाले हैं इस वीडियो में हम। तो करंट वैकेंसीज, एक वैकेंसीज कौन से में NSTI Allahabad women's college में अवेलेबल है और एक कॉलेज आप, एक सीट आपकी NSTI Kolkata women's college में अवेलेबल है, किसकी, कॉस्मेटोलॉजी की। तो इसमें बस फ्रेंड्स यही सीटें, दो सीटें खाली हैं, कि ओनली दो सीटें खाली हैं कॉस्मेटोलॉजी के। जो भी स्टूडेंट दो छात्र रह गए हैं वो आपके NSTI women's Allahabad और कोलकाता से अप्लाई कर सकते हैं या जाकर के वहाँ डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। इसके बाद मैं आपको चौदह तारीख को पूरी तरह से आपको इशू कर दूंगा। तो चलते हैं नेक्स्ट की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपका यहाँ पर ड्रेस ड्राफ्टमैन सिविल। तो यहाँ पर ड्राफ्टमैन सिविल की बात करते हैं तो यहाँ पर कितनी वैकेंसीज खाली हैं करंट में। तो NSTI Chennai में छः वैकेंसीज ओपन है, अभी भी अवेलेबल है। सेकंड माउ सेकंड अप राउंड के बाद भी, मॉप अप राउंड के बाद भी यहाँ पर छः सीटें खाली हैं। तो जो भी छात्र आपके ड्राफ्टमैन सिविल से आते हैं वो यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं चेन्नई में। आपके हावड़ा में भी यहाँ पर दो सीटें खाली हैं, आपके यहाँ पर शिमला में भी आपके यहाँ पर दो वैकेंसीज खाली हैं, तो यहाँ भी आप जाकर के एडमिशन ले सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट की। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपका यहाँ पर, आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि NSTI women's Jaipur, यहाँ पर आपकी एक सीट अवेलेबल है। कौन से ब्रांचेज की, ऑफिशियल मैनेजमेंट हिंदी की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे ऑफिशियल मैनेजमेंट हिंदी की यहाँ पर एक वैकेंसीज खाली है ओनली, आप सभी देख पा रहे होंगे। तो नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट आपके सामने है यहाँ पर, तो आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे कौन सी वैकेंसीज कहाँ की है, किस ब्रांच की है। तो आर्ट आर्किटेक्चर असिस्टेंटशिप की बात करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख देख पा रहे होंगे जयपुर NSTI women's में एक वैकेंसीज अभी भी खाली है और NSTI women Kolkata में सोलह वैकेंसीज खाली हैं। तो आपकी ब्रांच के अनुसार मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, तो अपनी ब्रांच की सीटें नोट कर लें और किस जिस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है उसका नाम नोट कर लें और तभी उस कॉलेज में जाएं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे NSTI Mumbai में भी वोमेन्स की जो सीटें हैं वो कितनी खाली हैं, तेरह खाली हैं इस ब्रांचेस की, और नोएडा NSTI में एक वैकेंसीज खाली है वोमेन्स के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर NSTI Thiruvananthapuram की बात करते हैं, सॉरी, तो यहाँ पर NSTI women's त्रिवेंद्रपुरम दुरम दे रखी सॉरी यहाँ पर, तो यहाँ पर चार वैकेंसीज खाली हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं आपका।
तो नेक्स्ट वैकेंसीज आपकी ड्राफ्टमैन मैकेनिकल की हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर एनएसटीआई हल्द्वानी में सोलह वैकेंसीज खाली हैं और यहाँ पर एनएसटीआई हावड़ा में चौवालीस वैकेंसीज खाली हैं इस ब्रांचेज की, और मुंबई में आपके ट्वेंटी वैकेंसीज खाली हैं। तो फ्रेंड्स एनएसटीआई ये भी अब भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं, उन गवर्नमेंट कॉलेजों में भी इस बार कुछ ब्रांचेज की जो सीटें हैं वो अब भी बहुत ज़्यादा सीटें खाली हैं। तो फ्रेंड्स जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक एडमिशन नहीं ले पाया, यदि उनकी ये ब्रांच है तो आप एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि ये गवर्नमेंट कॉलेज है और इसमें फ़ीस भी काफ़ी कम लगने वाली है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट आपका यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे, तो यहाँ पर आपके फैशन, यहाँ पर ब्रांच कौन सी है यहाँ पर बात कर लेते हैं फैशन डिजाइनिंग टेक्नोलॉजी की। तो यहाँ पर कितनी वैकेंसीज खाली हैं, एनएसटीआई इलाहाबाद भर चुका है यानी कि फुल हो चुका है, और एनएसटीआई बेंगलोर में दो सीटें अभी भी खाली है फैशन डिजाइनिंग टेक्नोलॉजी की। और एनएसटीआई बात करते हैं इंदौर में, इंदौर में कितनी वैकेंसीज हैं, यहाँ पर भी दो वैकेंसीज आपको देखने को मिल रही हैं। और बात करते हैं यहाँ पर और नेक्स्ट की, तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एनएसटीआई नोएडा में भी एक वैकेंसीज आपको मिल सकती है फैशन डिजाइनिंग की। और यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स एनएसटीआई शिमला में भी वुमेन्स के लिए एक सीट अभी भी अवेलेबल है। और यहाँ पर आपको एनएसटीआई बड़ोदरा में भी एक वैकेंसीज खाली है। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं और जहाँ पर भी आपकी वैकेंसीज खाली है वहाँ से आप एडमिशन ले सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे कि जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे हैं computer hardware and networking maintenance के बारे में। तो जो भी छात्र इस ब्रांच से आते हैं तो एनएसटीआई देहरादून में उनकी तीन वैकेंसीज अभी भी ओपन है, तो वहाँ से एडमिशन ले सकते हैं। और एनएसटीआई हैदराबाद आर हैदराबाद से आप ग्यारह वैकेंसीज अभी भी आपकी खाली हैं। तो फ्रेंड्स अब भी आपकी बहुत ब्रांचेज ऐसी हैं जिनमें आपकी गवर्नमेंट कॉलेज की जो सीटें हैं वो अभी भी खाली हैं, तो आप वहाँ से एडमिशन ले सकते हैं क्योंकि आपकी जो फीस है वो काफ़ी कम लगने वाली है, प्राइवेट के मुकाबले बहुत ही कम फीस है, तो आप यहाँ से एडमिशन ले सकते हैं। नेक्स्ट के बाद और फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट है आपकी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन। तो यहाँ पर आप सभी देखें एनएसटीआई बेंगलुरु में तीन वैकेंसीज अभी भी खाली हैं, एनएसटीआई चेन्नई में तीन वैकेंसीज हैं और एनएसटीआई देहरादून में दो वैकेंसीज खाली हैं, किसके, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन की। और एनएसटीआई हावड़ा की बात करते हैं तो यहाँ पर फुल हो चुका है और एनएसटीआई कानपुर में भी अभी एक सीट अवेलेबल है, तो यहाँ से भी आप एडमिशन ले सकते हैं। और लुधियाना भी वो आपका फुल हो चुका है। एनएसटीआई मुंबई में भी आपकी दो वैकेंसीज यहाँ पर खाली हैं और हैदराबाद एनएसटीआई आर हैदराबाद में चार वैकेंसीज खाली हैं। तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे गवर्नमेंट कॉलेज में भी आपकी सीटें भी अभी अभी अवेलेबल है। एनएसटीआई बेंगलोर वोमेन्स के लिए एक सीट अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे इस प्रकार से यहाँ पर एनएसटीआई तिरुवनंतपुरम है, यहाँ पर पुरम होना चाहिए था वैसे तो त्रिवेंद्रम, सॉरी यहाँ पर त्रिवेंद्रम है, त्रिवेंद्रम। एनएसटीआई त्रिवेंद्रम में हमें सिक्स वैकेंसीज खाली हैं वुमेंस के लिए और यहाँ पर एन एस टी I तुरा में तीन वैकेंसीज खाली हैं। तो friends N S T I Vadodara की बात करते हैं तो यहाँ पर ये भी फुल हो चुका है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं अपनी ब्रांच के अनुसार उसी कॉलेज से अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका लिंक आपको चौदह तारीख को जारी कर दिया जाएगा मेरे हिसाब से। पहले रजिस्ट्रेशन कराए जाएंगे, उसके बाद आपका स्पॉट Counselling स्टार्ट होगी। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट आपकी है यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन वायरमैन्स, बहुत इंपॉर्टेंट ब्रांच है, ज़्यादातर स्टूडेंट इसी ब्रांच के लिए अप्लाई करते हैं। तो फ्रेंड्स जो भी स्टूडेंट ने अभी तक इस में एडमिशन नहीं ले पाए हैं तो वो देख सकते हैं अपने आपको कहाँ पर एडमिशन लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका भोपाल आई टॉट मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो चौंतीस सीटें अभी अवेलेबल हैं। क्योंकि ये प्राइवेट कॉलेज है तो इसलिए यहाँ पर बच्चों ने एडमिशन कम लिया है, जिन भी छात्राओं ने। तो फ्रेंड्स आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपके उड़ीसा की बात करते हैं आई टॉट उड़ीसा में, तो यहाँ पर पांच वैकेंसीज खाली हैं। आपके देवगिरी गिरी आई टॉट कर्नाटक की बात करते हैं तो दस वैकेंसीज खाली हैं। और आपके लखनऊ आई टॉट की बात करते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपके दो वैकेंसीज खाली हैं। और आपके N S T I V Hyderabad की बात करते हैं तो तीन वैकेंसीज खाली हैं, ये भी गवर्नमेंट कॉलेज है आपका। और एन एस टी I Bangalore में आप सभी देख पा रहे होंगे पाँच वैकेंसीज खाली हैं, तो यहाँ भी अच्छा मौका है आपके लिए। और एन एस टी I Bhubaneswar की बात करते हैं तो यहाँ पर फुल हो चुका है। और एन एस टी I Calicut की बात करते हैं तो यहाँ पर सात वैकेंसीज खाली हैं और चेन्नई में तेरह वैकेंसीज और देहरादून में एक वैकेंसीज। तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं गवर्नमेंट कॉलेज भी आपके लिए अभी अभी अवेलेबल है, यानी कि आपको उम्मीद है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, क्योंकि अभी भी छात्राओं ने, बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया है। तो एन एस टी I Mumbai में एक वैकेंसीज खाली है। और आपके बाग यहाँ पर बगैर प्राइवेट आई टॉट की बात करते हैं तो यहाँ पर सैंतालीस वैकेंसीज खाली हैं। और बात करते हैं यहाँ पर आई टॉट आई टॉट जन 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 जैनी जतनी जतनी की बात करते हैं तो छियासठ वैकेंसीज खाली हैं जैटनी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात करते हैं जैन प्राइवेट आई टॉट की, जो कि फिजा फेजिका फेजिका में पड़ता है, इकतालीस वैकेंसीज खाली हैं। और इसी प्रकार आई टॉट यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फेजिका प्राइवेट, ये भी इसमें भी पैंतालीस वैकेंसीज खाली हैं। और मॉडर्न प्राइवेट आई टॉट कनगरा यहाँ पर चालीस सीटें खाली हैं। तो फ्रेंड्स ये प्राइवेट कॉलेज हैं आपके, तो यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पे आई टॉट एस गीताराम कॉलेज में सत्तावन सीटें खाली हैं। तो फ्रेंड्स आप सभी देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं यदि आप गवर्नमेंट लेना चाहते हैं तो वहाँ से अप्लाई करें। प्राइवेट की बात की बात है, क्योंकि प्राइवेट में फ़ीस कुछ ज़्यादा लगती है। तो फ्रेंड्स जिन भी छात्रों के पास फ़ीस की प्रॉब्लम है तो वो गवर्नमेंट कॉलेज ही अप्लाई करें, इस बार नहीं तो अगली बार आपको अवश्य मिल जाएगा। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आईटोट उड़ीसा में कितनी वैकेंसीज खाली हैं, तो यहाँ पर 19 वैकेंसीज अभी खाली हैं। आईटोट उड़ीसा की बात करते हैं, जो कि आपका आपको देवगरी में आईटोट की बात करते हैं, देवगंज देवगंजगिरी सॉरी कर्नाटक की बात करते हैं, तो यहाँ पर 28 वैकेंसीज खाली हैं। देवंजरी के 28 वैकेंसीज खाली हैं। एन एस टी बेंगलुरु में फुल हो चुका है। और आपका यहाँ पर कालीकट की बात करते हैं तो यहाँ पर तीन वैकेंसीज खाली हैं और चेन्नई में एक वैकेंसीज और देहरादून में भी एक वैकेंसीज खाली है। इलेक्ट्रॉनिक्स के बंदे जो भी हैं वो यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। और आपका एन एस टी मुंबई से भी एक वैकेंसीज खाली है और आपके हैदराबाद में चार वैकेंसीज खाली हैं और एन एस टी I Allahabad में भी चार वैकेंसीज वुमेंस के लिए खाली हैं। और एन एस टी I Noida में वुमेंस के लिए फुल हो चुका है, यहाँ पर भी फुल हो चुका है पटना भी, और आपका यहाँ पे बड़ोदरा में भी आपका फुल हो चुका है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जो भी स्टूडेंट का अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक्स के छात्र हैं, तो वो एन एस टी I से अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पर वैकेंसीज अवेलेबल हैं। तो फ्रेंड्स यदि वीडियो अच्छी लगी है वो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि जो भी स्टूडेंट अभी तक एडमिशन नहीं ले पाए हैं उनके लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो उन सभी छात्राओं की मदद करने के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। कोई कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।